सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope सब बहुत ही अच्छे होंगे। आज आपको बताऊंगा कि YouTube जो चैनल है पूरा प्रॉपर कस्टमाइज और बेस्ट YouTube channel आप कैसे बना सकते हैं। इस वीडियो में आपको फुल एक्सप्लेन किया हूं, हर एक चीज़ स्टेप बाय स्टेप इसमें सिखाऊंगा आपको, और आप लोग उसके चलते ही ऐसे ही YouTube channel आप बना सकते हैं। कई लोग क्या करते हैं, जल्दी में ही youtube channel YouTube के होम पेज से जाके क्रिएट your channel पर क्लिक कर देते हैं और चैनल का नाम रख देते हैं और चैनल इनका बन जाता है। लेकिन नहीं मेरे भाई, पूरा कस्टमाइज चैनल आप नहीं बना सकते हैं। पूरा कस्टमाइज चैनल कैसे बनाएंगे, उसमें टैग, टाइटल, डिस्क्रिप्शन कैसे आपको सबमिट करना पड़ेगा, जो कि जैसे कि आप वीडियो बना लेते हैं फिर इसके बाद डिस्क्रिप्शन बार बार आपको लिखना पड़ता है, टैग आपको बार बार लगाना पड़ता है। लेकिन आपको क्रोम ब्राउजर्स में जब वो सब कुछ सेटिंग आप कर लोगे प्रॉपर, तो आपको ये कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सिर्फ टाइटल लिखने की ज़रूरत पड़ेगी, बाकी सब कुछ ऑटोमेटिकली आपकी वीडियो में अपडेट हो जाएगा। और कुछ और सेटिंग होती हैं जो आपको चैनल के लिए बहुत ही अच्छा होता है, जो हमारा चैनल सबके बीच, लोगों के बीच पहुंचेगा तो और अच्छा भी लगेगा। और हमारी जब वीडियोस लोगों के बीच पहुंचेंगी तो हमारा टैग रैंक करता है कि नहीं रैंक करता है, डिस्क्रिप्शन अच्छे से रैंक करता है कि नहीं रैंक करता है, बहुत सारी जो चीज़ें हैं आपको इस वीडियो में आपको पूरा बताया हूं करके। और YouTube channel एक बेस्ट YouTube channel कैसे क्रिएट करते हैं 2022 में और कैसे अच्छे से इसे बना सकते हैं, तो इस वीडियो में आपको फुल एक्सप्लेन किया हूं। वीडियो लॉन्ग हो जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं, आप वीडियो को पूरा देखिएगा कि आप भी अगर YouTube channel अगर आप क्रिएट कर लिए हो या बना लिए हो, आप काम कर रहे हो YouTube channel पे, एक साल हो गया, दो साल हो गया, लेकिन कुछ ऐसी सेटिंग होती है जो आप नहीं करते हो, वो सेटिंग इस वीडियो में है। और मैं एक शॉर्ट वीडियो भी बनाऊंगा, वो कुछ कुछ जो सेटिंग होती हैं, ताकि आप लोगों को भी अच्छा नॉलेज जो है वो मिल पाए और अपने चैनल पे आज ही जाके जो है वो सेटिंग कर सकते हैं। इस वीडियो के माध्यम से भी कर सकते हैं और जो मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा उस वीडियो के माध्यम से भी आप अपने चैनल को सेट कर सकते हैं पूरा प्रॉपरली। तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, वीडियो को करते हैं शुरू।
मुझे पता है दोस्तों YouTube channel बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन पूरा कस्टमाइज चैनल आप लोग नहीं बना सकते हैं, न्यू क्रिएटर तो बिल्कुल भी नहीं बना सकते हैं। तो दोस्तों YouTube का होम पेज खोलिए और your channel पे क्लिक कीजिए, ठीक है। Your channel पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको पिक्चर लगाने का बोला जाएगा, जैसे कि आप लोगो लगा सकते हैं, जिसको लोगो बोलते हैं आप। तो मैंने लोगो ऑलरेडी बना के रखा हुआ है, आप लोग पिक्सल ऐप से बना सकते हैं लोगो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें। तो मैंने यहाँ पर देखिए लोगो को सेट कर दिया है। और अब रही बात नाम की, तो हमें नाम क्या रखना है अभी आपके सामने देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम जो नाम रखने वाले हैं वो बहुत, देखिए नाम भी बहुत यूनिक रखना होता है, ये नहीं कुछ भी रख लो आप तो वो सर्च लिस्ट में कम आता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो नाम है वो सब कुछ सेव हो चुका है।
और आपको लगता है कि मेरा चैनल बन गया, नहीं, पूरा चैनल अभी नहीं बना हुआ है। मैं अभी पूरा आपको एक हर एक स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा और फिर आप कहोगे हाँ यार ये ऐसे ही चैनल बनता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं अबाउट भी नहीं है कुछ भी, सब कुछ यहाँ पर अभी खाली है, वीडियोस तो है नहीं बिल्कुल। तो यहाँ पर अभी बहुत सारा जो काम है वो करना बाकी है। तो यहाँ पर देख सकते हैं चैनल का बैनर अभी लगना है, डिस्क्रिप्शन लिखना है अभी। तो यहाँ पर बहुत सारी जो चीज़ें हैं। तो चलिए क्रोम ब्राउज़र में अपना चैनल हम ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद हम यहाँ पर देखेंगे सबसे लास्ट सेकंड वाले ऑप्शन पे, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक लिखा होगा ब्रांडिंग। तो यहाँ पर ब्रांडिंग पे क्लिक करने के बाद हमारा लोगो तो लग चुका है बट हमारा बैनर नहीं लगा हुआ है। तो हम बैनर को अपने जो है सेलेक्ट कर लेते हैं, मैंने पहले से बना के रखा है पिक्सल ऐप से। तो यहाँ पर देखिए पिक्सल ऐप से जो हमने बैनर लगाया था वहाँ पर ये सबमिट कर देंगे अभी हम और इसको सेव कर देंगे। अपने चैनल का लुक जो है वो प्रोफेशनल लगने लगेगा और अच्छा भी लगने लगेगा। लोग कहते हैं ना घर अच्छा हो तो तभी तो लोग देखते हैं, तो इसी वजह, इसी हिसाब से हमारा जो चैनल होता है तभी लोग देखते हैं। यहाँ पर हमारा जो है सारा सेटिंग जो है अभी पूरा नहीं हुआ है, पूरा नहीं हुआ है बिल्कुल भी। तो यहाँ पर आप देखिए हमारा जो चैनल का है बैनर अभी सेव हो रहा है। मैं आपको बिल्कुल भी स्किप करके नहीं दिखाऊंगा, नहीं तो आप लोग कहोगे स्किप कर दिया। तो यहाँ पर देख सकते हैं और वीडियो लॉन्ग है तो पूरा देखिएगा आप लोग। <clears throat> तो यहाँ पर देखिए हमारा कुछ लुक इस तरीके से दिखाई दे रहा है हमारे चैनल का। यूट्यूब के होम पेज पे या डेस्कटॉप पे खोलोगे तब भी ऐसे ही दिखाई देगा। देख सकते हैं यहाँ पर कितना अच्छा दिख रहा है, ठीक है। तो एक मेरे भाई का चैनल था जो मैंने ओपन किया था, तो मैंने सोचा कि आप लोग भी शेयर कर दिया जाए कि कैसे YouTube channel 2022 में कैसे अच्छे से बनाते हैं, क्योंकि लोग तो क्रिएट कर लेते हैं बट उसमें काम बहुत सारा होता है, वो नहीं करते हो आप लोग। क्या काम नहीं करते हो मैं आपको अभी बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है यहाँ पर अभी बेसिक इन्फॉर्मेशन पे, तो बेसिक इन्फॉर्मेशन पे अपना जो अबाउट जो सेक्शन होता है चैनल का, वहाँ क्या शो होना चाहिए। तो यहाँ पर देखिए हमने पेस्ट कर दिया है और इसको भी अभी हम सेव कर देंगे। और नीचे देखिए लिंक वगैरह है, जो इंस्टाग्राम लिंक और फेसबुक लिंक आप यहाँ पर एडिट कर सकते हैं, जो कि आपके अबाउट सेक्शन में जाके दिखेगा। लोग वहाँ से भी डायरेक्ट आपको कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपका इंस्टाग्राम वगैरह है तो वहाँ से आपको डायरेक्ट यहाँ पर बहुत सारे 5 लिंक आपको मिलेंगे, आप लगा सकते हैं एडिट करके कुछ भी, इंस्टाग्राम, ट्विटर, बहुत सारे जो है लिंक आप यहाँ पर आसानी से लगा सकते हैं अपने चैनल में। वो इंस्टाग्राम हो गया, जैसे फेसबुक हो गया, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आप लगा सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो यहाँ पर देखिए अभी हमने अबाउट सेक्शन को कर दिया है सेव, और अभी देखते हैं यूट्यूब के होम पेज पे कि हमारा अबाउट सेक्शन सही है कि नहीं है। तो यहाँ पर देखिए हमारा अबाउट सेक्शन लिख चुका है, जो कि पहले खाली था दोस्तों। अगर हम लिंक लगाए होते तो यहाँ पर इंस्टाग्राम का लोगो आता, फेसबुक का लोगो आता, जो कि हमने नहीं लगाया क्योंकि हमारे पास इनका जो है नहीं है।
तो अब देख लेते हैं यहाँ पर अपना नेक्स्ट स्टेप क्या होगा हमारा। तो चलिए सेटिंग में ओपन करेंगे और चैनल पे क्लिक करेंगे। तो चैनल पे जैसे ही क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर देखने वाली बात है और सोच समझने वाली बात है। यहाँ पर सबसे पहले हमें कंट्री सेलेक्ट करनी होगी, तो हम कंट्री को जो है सेलेक्ट कर लेंगे। और दूसरा काम हमारा होगा इसमें, यहाँ पर देखिए अभी आपको पेस्ट करना होगा। ये है आपका टैग, कीवर्ड्स वगैरह होते हैं बहुत सारे, तो हम अपने चैनल के अकॉर्डिंग कीवर्ड्स रख लेंगे। तो कीवर्ड्स हमने यहाँ पर देख लिए, लगा लिए हैं। और कीवर्ड्स अपने चैनल के अकॉर्डिंग ही रखिएगा। जैसे आपका ब्लॉगिंग का चैनल है तो ब्लॉग, बहुत सारी कैटेगरी आपको मिल जाएगी, आप सेलेक्ट करके आप लगा सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा सेव हो चुका है। और नेक्स्ट स्टेप अभी हम आपको दोबारा दिखाने वाले को दोबारा सेटिंग पे क्लिक करेंगे और चैनल पे क्लिक इसमें करेंगे, डिफ़ॉल्ट अपलोड्स पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर देखिए टाइटल, डिस्क्रिप्शन, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि वीडियो में बार-बार आपको लिखना पड़ता है, तो आपको लिखना नहीं पड़ेगा, एक ही बार आप यहाँ पर सेव कर देंगे तो आपका सारा काम प्रोसीजर हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए डिस्क्रिप्शन का है ये, और यहाँ पर लैंग्वेज आपको सेलेक्ट करनी है कि आप कौन सी लैंग्वेज बनाते हो, तो हिंदी, बहुत सारी चीज़ें तो आप ये लगा सकते हो। और यहाँ पर जैसे ये टैग है, तो हम सबसे पहले टैग को कंप्लीट कर लेते हैं, टैग लिख लेते हैं अपने चैनल के अकॉर्डिंग, वीडियो के अकॉर्डिंग, कैसी वीडियो हम अपलोड करते हैं, तो उस हिसाब से आप टैग करिए, ताकि आप जब वीडियो अपलोड करोगे तो आपको डिस्क्रिप्शन और टैग लिखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो यहाँ पर देखिए हमने इस पर बना दिया है और यहाँ पर हमने सेव कर दिया है। तो यहाँ पर हमारा जो है सेव हो चुका है। फिर से हम सेटिंग पे क्लिक करेंगे और अपलोड डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करेंगे, अपलोड। तो यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर एडवांस पे सेटिंग पे क्लिक करेंगे। एडवांस पे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हमसे देखिए हमारी कैटेगरी पूछी जाएगी, हमारे चैनल की कैटेगरी क्या है। तो हम बेसिक पीपल एंड ब्लॉग पर ही रखेंगे, क्योंकि हमारा ब्लॉग का चैनल है, तो पीपल एंड ब्लॉग पे ही रखेंगे। इसके बाद देखिए लैंग्वेज को सेलेक्ट करना है आपको हिंदी, ठीक है। अगर आप हिंदी में वीडियो बनाते हो तो हिंदी ही सेलेक्ट करेंगे हम, तो हम हिंदी को सेलेक्ट कर लेते हैं। तो ये काम हम कर लेते हैं, जैसे कि हमारा सब कुछ हो चुका है। और डिस्क्रिप्शन अब हम लिखेंगे, जो कि टाइटल के जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन होता है तो वो हमेशा बार-बार लिखना पड़ता है, तो बार-बार लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है अगर आप क्रोम ब्राउज़र से वीडियो अपलोड करते हो तो। तो जैसे कि यहाँ पर हमने सबमिट कर लिया है सारा, देख सकते हैं यहाँ पर हमने पेस्ट कर दिया है जो भी लिखना था। तो अब यहाँ पर जैसे ही वीडियो अपलोड करेंगे हम, डिस्क्रिप्शन अपने आप ऑटोमेटिकली आ जाएगा, लेकिन वो तब आएगा जब आप क्रोम ब्राउज़र से वीडियो अपलोड करना सीख जाओगे। मैं आपको बताऊंगा अभी क्रोम ब्राउज़र से कैसे वीडियो अपलोड करेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा सब कुछ सेटिंग जो है प्रॉपर अभी हो चुका है, लेकिन एक सेटिंग अभी बाकी है, वो मैं अभी आपको करके दिखाऊंगा। वो सेटिंग क्या है मैं आपको अभी करने वाला हूँ। एडवांस सेटिंग पे जाइएगा और यहाँ पर देखिए तीन ऑप्शन दिखाई रहे हैं, तो आपको बीच वाले पे क्लिक करना है, ठीक है। बीच वाले पे क्लिक कर देना है आपको। इस पर ये होता है कि मेड्स फॉर किड्स, मतलब बच्चों से रिलेटेड वीडियो नहीं है या कुछ और चीज़ें होती हैं यहाँ पर। अगर बच्चों से रिलेटेड बनाए तो बच्चों पे क्लिक करना है आपको, नहीं अदरवाइज़ नहीं करना, आपको बीच वाले पे क्लिक कर देना है।
तो यहाँ पर देखिए हमारा सारा जो सेटिंग है वो प्रॉपर हो चुका है, लेकिन अभी एक सेटिंग और रह गया है वेरीफाई करना, क्योंकि अभी हमारा जो चैनल है वो कस्टमाइज अभी पूरा तरीके से नहीं हुआ है। तो हम उसको कैसे वेरीफाई करेंगे हम आपको बताने वाले हैं। फीचर इस पर क्लिक करेंगे एलिजिबिलिटी पे, और यहाँ पर सेकंड वाले ऑप्शन को हम इनेबल जो दिखा रहा है इस पर क्लिक करेंगे। फर्स्ट वाले पे नहीं करना, फर्स्ट वाला तो इनेबल है, लेकिन सेकंड वाला भी इनेबल नहीं है, तो सेकंड वाले को हमें इनेबल करना है। इन्फॉर्मेशन फीचर्स पे यहाँ पर जैसे हम क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपके सामने जो है कुछ वेरीफाई करने को आएगा। अभी मैं आपको इस वीडियो में दिखा रहा हूँ। जैसे यहाँ पर देख सकते हैं वेरीफाई नंबर आ गया, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ तरीके से इंटरफेस खुलेगा। हमारा इंटरफेस ये होगा, यहाँ पर अपना नंबर डालिएगा और एक कोड आएगा, तो वो कोड के चलते जो है आपको आपका जो चैनल है पूरे तरीके से कस्टमाइज हो जाएगा और वेरीफाई हो जाएगा। दोस्तों इतना सारा सेटिंग करना पड़ता है दोस्तों, तब जाके एक youtube channel जो है वो क्रिएट होता है। लेकिन लोग क्या करते हैं, बस ऐसे ही क्रिएट कर लिया और ऐसे ही हो गया काम, ऐसे नहीं होता मेरे भाई। तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा पूरा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर अगर हमें वीडियो क्रोम ब्राउजर से अपलोड करेंगे तो हमारा टैग टाइटल सब कुछ लिख के आएगा। टाइटल अपने हिसाब से आपको लिखना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए अपलोड पे क्लिक करना है और अपनी वीडियो को फाइल जो आपने रखी है सेव करके यहाँ पर अपलोड कर देना है। डिस्क्रिप्शन टैग अपने आप ऑटोमेटिकली आपको लग जाएगा दोस्तों। तो ये मैं भी वीडियो ऐसे ही अपलोड करता हूँ, मेरा सब कुछ इधर से ही हो जाता है ताकि टाइम बच जाता है थोड़ा दोस्तों, क्योंकि टाइम कम रहता है। तो इसीलिए आप लोग के पास भी यह ऑप्शन आ सकता है और आप लोग इस ऑप्शन का यूज किया करिए। हमेशा क्रोम ब्राउज़र से ही वीडियो अपलोड किया।
तो दोस्तों जैसे कि आपने देख लिया सारा youtube channel जैसे हमने क्रिएट कर लिया है, स्टेप बाय स्टेप हर एक चीज़ हमने कर लिया है। तो ऐसे ही एक youtube channel बनाने के लिए इतनी सारी जो है वो हार्ड वर्किंग होती है। तो ऐसा ही सब काम करना पड़ता है, तभी जाके एक अच्छा एक बेस्ट youtube channel जो है वो क्रिएट होता है दोस्तों। तो आशा करता हूँ कि आपकी वीडियो जो है ये पसंद आएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।